मैं garima agrawal आप सभी का वंदन करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आज हम आपको बता रहे हैं कि masik Shivratri vrat का नियम कैसे लें। masik Shivratri का व्रत प्रत्येक महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को रखा जाता है। यदि आप भी masik Shivratri का व्रत शुरू करना चाहते हैं तो यह व्रत महाशिवरात्रि से शुरू किया जाता है। महाशिवरात्रि के दिन व्रत रखकर हर महीने की शिवरात्रि व्रत करने का संकल्प लें। यह व्रत एक महाशिवरात्रि से शुरू होकर अगली महाशिवरात्रि तक हर महीने की चतुर्दशी यानी masik Shivratri का व्रत रखकर पूरे किए जाते हैं। इस व्रत का नियम कोई भी ले सकता है। आपकी जो भी मनोकामना है वह महाशिवरात्रि पर शिवजी के समक्ष रखकर इस व्रत को प्रारंभ करें और श्रद्धा तथा विश्वास के साथ पूरे साल इस व्रत को करते हुए अगली शिवरात्रि को पूर्ण करें। अब हम जानते हैं कि इस व्रत की पूजा कब और कैसे करनी चाहिए। वैसे तो पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शिवरात्रि पूजा अर्धरात्रि यानी निशा काल में की जाती है तथा रात्रि जागरण महत्वपूर्ण माना जाता है। लेकिन यदि यह संभव नहीं है तो आप हर masik Shivratri के दिन प्रातःकाल जल्दी स्नान आदि से निवृत्त होकर घर पर या मंदिर में पूजा करें। यदि आप घर पर पूजा करना चाहते हैं तो शिव भगवान की तस्वीर या फिर मिट्टी से शिवलिंग बनाकर भी कर सकते हैं। मिट्टी से शिवलिंग कैसे बनाएं, यदि आप यह जानना चाहते हैं तो इसकी विधि का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शिवलिंग बनाने के बाद शिवलिंग का रुद्राभिषेक शुद्ध जल, गाय का घी, गाय का दूध, शक्कर, शहद, दही आदि से करें। शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, भांग, सफेद फूल और फल चढ़ाएं। धूप दीप कपूर से आरती करें। इस दिन masik Shivratri के नियम के साथ ही आप शिव विलास बाती जलाने का नियम भी ले सकते हैं। यह नियम भी शिवरात्रि से ही लिया जाता है। चाहे तो दोनों यानी masik Shivratri vrat तथा शिव विलास बाती जलाने का नियम साथ भी ले सकते हैं और चाहे तो आप अलग-अलग साल में भी यह नियम ले सकते हैं। शिव विलास बाती कैसे बनाएं, इसकी विधि के वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धूप दीप कपूर आरती के बाद शिवरात्रि व्रत कथा सुने। पूजा करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। इसके अलावा शिव पुराण, शिव स्तुति, शिव अष्टक, शिव चालीसा और शिव श्लोक का पाठ भी कर सकते हैं। व्रत कथा सुनकर पूजा को संपन्न करें। यदि आप मंदिर में पूजा करने जा रहे हैं तो शिवरात्रि व्रत कथा आप घर आकर भी सुन सकते हैं। इस दिन बहुत से लोग बिना कुछ खाए पिए उपवास करते हैं, लेकिन आप चाहें तो फलहार करें।
अन्न ग्रहण न करें। अगले दिन फिर से शिव पूजा करें और दान आदि के बाद व्रत का पारण करें। इस तरह masik Shivratri व्रत एक महाशिवरात्रि से अगली महाशिवरात्रि तक रखा जाता है। अगली शिवरात्रि पर शिवजी को जल चढ़ाने का तांबे का लोटा, पंडित जी के कपड़े, कंबल, फलाहार, दक्षिणा आदि मंदिर में चढ़ाकर इस व्रत का उद्यापन करें। यदि आपने बिलासबाती का नियम भी लिया है तो उसके उद्यापन के लिए तांबे या चांदी का दीपक घी भरकर मंदिर में चढ़ाएं। इस तरह masik Shivratri व्रत नियम तथा शिव बिलास बाती नियम सरल विधि से पूरा कर सकते हैं। प्रार्थना करते हैं शिव जी आपकी मनोकामना पूरी करें तथा आशा करते हैं आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। जय श्री राधे।